मैं doctor Hemendra Arora, assistant professor government MS college Bikaner. आज आपको भारत में जनसंख्या में वृद्धि के विस्फोटक वृद्धि के क्या क्या कारण है उसके बारे में बताता हूँ। पिछले टर्न पे हमने ऊँची जन्म दर वाले कारण को डिस्कस किया था। आज हम दूसरी कैटेगरी जिसमें मृत्यु दर घटाने वाले कारण को डिस्कस करता हूँ। भारत में जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि का एक मूल कारण जो है, वो है मृत्यु दर में अप्रत्याशित कमी होना, जिससे सर्वाइवल रेट बढ़ गई है। मृत्यु दर में कमी लाने वाले तत्व इस प्रकार हैं। पहला, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार। भारत में योजनाबद्ध विकास के पिछले वर्षों में स्वास्थ्य एवं चिकित्सकीय सुविधाओं में काफ़ी वृद्धि की गई है। इससे न केवल बच्चों की शैशव काल की मृत्यु दर घटी है, वरन प्रसव काल में होने वाली मृत्यु दर भी घटी है। दूसरा कारण है आर्थिक स्तर में सुधार। योजनाबद्ध विकास से दूसरा है योजनाबद्ध विकास से देश के राष्ट्रीय आय, उत्पादन और रोज़गार में वृद्धि से लोगों का आर्थिक स्तर ऊपर उठा है और लोगों के उच्च जीवन स्तर से स्वास्थ्य में सुधार हुआ है। तीसरा, महामारियों में अकाल मृत्यु पर नियंत्रण। देश में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सुविधाएँ की वृद्धि से अकाल मृत्यु पर नियंत्रण किया गया है। और अगला कारण है औसत आयु में वृद्धि। आर्थिक प्रगति, महामारी नियंत्रण एवं अकालों की विभिषिका से सुरक्षा के साथ चिकित्सा एवं सेवा, स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के कारण भारतीयों की औसत आयु उन्नीस सौ इक्यावन में बत्तीस वर्ष से बढ़कर उन्नीस सौ इकहत्तर में बावन वर्ष हो गई। अब ये जो है चौंसठ से पैंसठ वर्ष का अनुमान है। अगला पॉइंट है स्वास्थ्य में सुधार। लोगों के मन में शिक्षा प्रसार से स्वस्थ रहने की रुचि बढ़ी है। उत्तम स्वास्थ्य हजार नियामत की धारणा बढ़ी है। अतः स्वास्थ्य सुरक्षा के सभी प्रयास किए जाते हैं और मृत्यु दर में कमी से जनसंख्या में वृद्धि होती है। तीसरी कैटेगरी जो है जनसंख्या में वृद्धि के राजनीतिक कारण। पहला है शरणार्थियों का आवागमन। भारत में शरणार्थियों के आगमन से जनसंख्या में काफ़ी वृद्धि हुई। दूसरा कारण है प्रवासी भारतीयों की वापसी। कट्टर राष्ट्रवाद की बढ़ती प्रवृत्ति के कारण विभिन्न देशों में बसे भारतीय मूल के निवासी पुनः लौट लौट कर आ रहे हैं।
तीसरा, राजनीतिक प्रतिनिधित्व की नीति। भारतीय संविधान में संसद तथा विधानसभाओं में सदस्यों की संख्या और विभिन्न राज्यों में सीटों की जनसंख्या, सीटों की संख्या का आधार जनसंख्या है। केंद्रीय कर राजस्व के वितरण में जनसंख्या को आधार बनाया गया है, प्रत्येक राज्य अपना हिस्सा बढ़ाने के चक्कर में रहता है तथा जनसंख्या नियंत्रण की उपेक्षा होती रहती है। तो ये कुछ कारण थे जो जनसंख्या में वृद्धि के राजनीतिक कारण हैं। दूसरा ये भी है कि हम देखते हैं कि अगर हमारा देश जो है प्रोग्रेस कर रहा है तो प्रवासी भारतीय इसलिए भी जो है वो अपने देश की तरफ़ लौट कर आते हैं, क्योंकि यहाँ उनके ग्रोथ रेट के और इकोनॉमिक ग्रोथ रेट के और सर्वाइवल के अच्छे जो है वो आई मीन अवसर हैं तो भी प्रवासी भारतीयों की वापसी होती है। फिर हम देखते हैं कि भारतीय जनसंख्या का भौतिक वितरण क्या है, physical distribution of Indian population क्या है। तो भारत में जनसंख्या का भौतिक वितरण काफ़ी असमान और असंतुलित है। कुछ भाग बहुत आबाद हैं तो कुछ भाग वीरान एवं सुनसान है। कुछ भाग में नगरीय एवं साक्षरता जनसंख्या, साक्षर जनसंख्या अधिक है तो कहीं ग्रामीण और अनपढ़ जनसंख्या का बाहुल्य है। कुछ भागों में पुरुषों के मुकाबले स्त्रियों की अधिकता है तो कुछ भागों में उनकी कमी है। विभिन्न क्षेत्रों में जनसंख्या का घनत्व भी समान नहीं और विभिन्न आयु वर्गों में जनसंख्या का वितरण भी असंतुलित है। इस प्रकार विविधताओं के देश भारत की जनसंख्या में भी विविधता में एकरूपता दृष्टिगोचर होती है। भारत की जनसंख्या उन्नीस सौ इक्यासी में 68.4 करोड़ थी और मार्च 2001 में बढ़कर 102.7 करोड़ हो गई। मार्च 2011 में बढ़कर 121.07 करोड़ हो गई। इस जनसंख्या का विभिन्न राज्यों में वितरण जो है असमान है। भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जो है उत्तर प्रदेश है, जबकि दूसरा बिहार, तीसरा स्थान महाराष्ट्र और चौथा स्थान पश्चिम बंगाल का है। तो ये हम देखते हैं कि भारतीय जनसंख्या का भौतिक वितरण जो है, राज्यवार वितरण अगर अपन देखेंगे तो हम, हमें कई तरह की विविधताएँ जो है दृष्टिगोचर होगी। आज हम यहीं तक करेंगे। Thank you.